हाई फ्रेंड्स असलाम अलेकूम वेलकम बैक टू मैं चैनल मैं हुई आसमीन और आज हम बनाने वाले हैं फेस्टिवल स्पेशल्स शकर पारे की परफेक्ट रेसिपी जो के बहुत ही आसानी से और बहुत ही खस्ता बनके रेडी होके आज की शकर पारे हम गेहू के आटे से हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेकिन प्लीज वीडियो को आएं तक देखें और एक बार रेसिपी को ट्राइज जरूर करें और अगर रेसिपी एच्छी लगती है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब माय चैनल शकर पारे बनाने के लिए यहां सबसे पहले मैं अधा खस्ते बनते हैं इसमें थोड़ा सा नमक आड़ करेंगे टेस्ट इनहेंस करने के लिए चीनी एड़ करेंगे इसमें आदा छोटा कप चीनी को पहले हमें ग्राइंड करना है मिक्सर में उसके बाद करना है जो कपसे हमने आटे का मेजमेंट किये है उसके हिसाब से य चीनी अड़ करने के बार इसमें अउयल आड़ करना है यहां मैंने तीन बड़े चमच ओईल एड़ की फेक्ट शकर पारे बनाने के लिए ऑईल की कौन्टिटी सही होना बहुत ज़रूरी है आप यहां पर ऑईल की जवा घी का भी इस्तिमाल कर सकते हो यह सबी चीज़े अड करने के बार हम सबी ड्राइ इंग्रिणयेंक्त को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से मुठ्धी हुआ कि हम चेक कर सकते हैं कि हमारे ओयल की कौन्टिटी सही है या नहीं यह हमारे ओयल की क्वाइल की बिल्कुल परफेक्ट है इसमें यहम थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करते जाएंगे और इसका एक डो बना लेंगे जैसे हम रोटी का आठे का डो लगाते उसी तरीके का लेकि इसका डो थोड़ा हाड होता है सौट नहीं होता है और यह डो हमारा बिल्कुल रेडी है इसे अब हम कवर करके रेस्ट करने के लिए रख देते हैं कम से कम 15-20 मिट के लिए हमारे डो को रखके 15-20 मिट हो चुके हैं इसे एक बार हम मसल लेते हैं अगर आपको लबता है कि थोड़ा सा हाड है तो इसमें आप हलका सा पानी आइड कर सकते हो यह मेरा डो परफेक्ट है मुझे पानी की ज़रुरत नहीं है और इसे मेने दो हिस्सों में डिवाइड कर इस तरीके से पेड़ों को थोड़ा सा स्यारो साइड से बराबर कर लोगी और इसे हम बेल लेगे रोटी के तरह जैसे हम बेलते लेकिन इसकी ठिकनेस रोटी से थोड़ी सी ज्यादा होती है और यह हमारी रोटी बिल चुकिए इसे अभी हमें कट करना है इसे आप आपके म यहां मैंने दूसरे वाले पेड़े की भी रोटी बना के रेडी कर ली हूँ और जो भी साइडे में दरा रहे थी उसे भी साइड से कर ली हूँ उसे हम दूसरी रोटी में इस्तिमाल कर लेंगे और इसे भी उसी तरीके से हम कर लेंगे और छोटे-छोटे शकरपारे बना यह हमारे शक्करपारे बिल्कुल रेडी है इन्हें हमें फ्राय करना है जिसके लिए पहले से मैंने ओईल गरम कर ली हूँ और यह ओईल चेक भी कर ली हूँ यह ओईल हमारा परफेक्ट है इसे हम एक एक करके शक्करपारों को आड़ करते जाएंगे और हमें शक्करपारों क एक्षे से फूल जाते है उसके बाद दो मिन्ट हमें निकार निखार तेल निखारता ते और निकाले पेपर टावल पर रख लेंगे जिसे जोब इस रॉयलेगा वह फयर्ण पेपर टावल अब्सर्ब कर लेगा और हेहा हमारे गरम घरम खस्ता खस्ता शाकर पान पर नहीं है और यकीन माने इसका टेस्ट भी विपल कल परफक्त है तो पुलिस यह रेसिपी को ट्राय подход ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके जरूर बता। आपको रीसिपी कैसी लगी even है